जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं और चार ऐसे लोगों को चक्रव्यूह के चक्र में फंसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसे हैं विपक्षी गठबंधन के नेता, CM Yogi को जान से मारने की धमकी देने वाला एक कुख्यात डाकू और एक तस्कर। इन सभी का आज सारा काला चिट्ठा आपके सामने खोलते हैं और एक एक करके बताते हैं इन सभी की करतूतें। Mayawati ने बढ़ाई विपक्ष की टेंशन, CM Yogi को धमकी देने वाला अरेस्ट, फिर जेल पहुंचा चंबल का खूंखार डकैत, रील्स बनाकर हथियार की तस्करी। पहली खबर की शुरुआत विपक्ष की टेंशन के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को Lok Sabha Chunav 2024 में केंद्र की सत्ता से हटाने के लिए इंडिया गठबंधन का ऐलान हो चुका है, लेकिन उसमें अभी से उठा पटक चल रही है। अभी तक ना ही प्रधानमंत्री के चेहरे पर ही कोई बात फाइनल हुई है और ना ही अभी सीट शेयरिंग पर कोई बात बन पाई है। उधर इंडिया गठबंधन को और मजबूत बनाने के लिए BSP को शामिल करने की पूरी कोशिश चल रही है। खासतौर पर कांग्रेस के कई दिग्गज नेता BSP प्रमुख Mayawati के संपर्क में बताए जा रहे हैं। हालांकि अभी तक BSP के इंडिया गठबंधन में शामिल होने के कोई संकेत नहीं मिले हैं। दूसरी ओर समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव का रुख भी नरम पड़ रहा है। लेकिन इन सब के बीच भी कुछ ऐसी शर्त है जिसकी वजह से गठबंधन में BSP की एंट्री बहुत ज्यादा मुश्किल नजर आती है। दरअसल सूत्रों की माने तो इंडिया गठबंधन को और बड़ा बनाने के लिए सोमवार का दिन काफी अहम होने जा रहा है। रणनीति के जानकारों का दावा है कि अगर इंडिया गठबंधन में शामिल होने पर बात बन जाती है तो Mayawati सोमवार को अपने जन्मदिन पर ही बड़ा ऐलान कर सकती है। हालांकि इसके लिए BSP की ओर से करीब 30 सीटों पर शर्त रखी जा सकती है। 30 सीटों में 10 सीटें वो होंगी जिन पर BSP ने 2019 के लोकसभा चुनाव में जीत दर्ज की थी। इसमें लालगंज, श्रावस्ती, जौनपुर, नगीना, अमरोहा, सहारनपुर, बिजनौर, गाजीपुर, घोसी और अमरोहा सीट है, जहां 2019 में BSP जीती थी। इसके अलावा पार्टी संभल, रामपुर, आजमगढ़, बांदा, मछली शहर और फतेहपुर सीट भी शामिल करेगी।
अब BSP की ओर से डिमांड की गई सीटों में से कोई ऐसी सीट है जिस पर सपा ने उम्मीदवार तय कर दिया है। इसमें सहारनपुर है, नगीना, गाजीपुर, घोसी, संभल और मछली शहर ऐसी सीटें हैं जिन पर सपा ने अपने उम्मीदवार लगभग तय कर दिए हैं। हालांकि सीटों की मांग और उन पर दावा अभी काफी मुश्किल नजर आ रहा है, क्योंकि BSP ने अपनी ओर से गठबंधन के संकेत अभी तक नहीं दिए हैं। अब अगर Mayawati के जन्मदिन पर गठबंधन नहीं के संकेत मिलते हैं तो आगे फिर बात बनना मुश्किल हो जाएगी। अगली खबर में बात CM Yogi को धमकी देने वाले की। CM Yogi Adityanath को जान से मारने की पोस्ट करने वाले युवक को देवरिया पुलिस ने Mumbai से गिरफ्तार किया। दरअसल उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath को एक्स पर जान से मारने की धमकी देने वाले युवक अजित यादव को पुलिस ने Mumbai से गिरफ्तार किया है। उसे जेल भी भेज दिया गया है। एसपी संकल्प शर्मा ने आरोपी की गिरफ्तारी की पुष्टि की है। पुलिस के मुताबिक आरोपी UP के भदोही जिले का रहने वाला है। वो Mumbai में कॉलेज की पढ़ाई कर रहा था। दरअसल 2 अक्टूबर 2023 में देवरिया के रुद्रपुर कोतवाली थाना क्षेत्र के लहड़ा टोला में जमीन विवाद में पूर्व जिला पंचायत सदस्य प्रेमचंद्र यादव की हत्या हो गई थी। दूसरी तरफ सत्यप्रकाश दुबे के साथ उसके परिवार के 5 लोगों की भी हत्या हो गई थी। इस हत्याकांड में पुलिस जांच में सामने आया था कि प्रेमचंद और उसके परिवार के लोगों ने सरकारी जमीनों पर कब्जा कर अवैध तरीके से आलीशान कोठी बना ली थी। वहीं इस मामले में डीएम कोर्ट ने तहसील कोर्ट को सही मानते हुए प्रेमचंद के याचिका खारिज कर दी थी। इसी के बाद अजित यादव ने मुख्यमंत्री Yogi Adityanath को धमकी देते हुए एक्स पर पोस्ट किया था कि प्रेम यादव हत्याकांड में उनका घर गिरने के लिए ब्राह्मण महासभा और मीडिया ने पूरी जोर मशक्कत की थी। डीएम कोर्ट का फैसला सरकार का होता है, अगर घर गिरा तो योगी की हत्या निश्चित होगी, चाहे मेरा पूरा जीवन ही व्यर्थ हो जाए। वहीं आरोपी की पोस्ट के बाद पुलिस ने तुरंत एक्शन लेते हुए उसके खिलाफ आईपीसी की धारा 505, 2, 506 और 67 आईटी एक्ट के केस दर्ज किया था। आरोपी की गिरफ्तारी के लिए साइबर सेल को उसकी लोकेशन Mumbai में मिली। इसके बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया। तीसरी खबर में बात चंबल के सबसे खूंखार डाकू की, जिसने पहले 15 साल की जेल काटी और अब फिर से गिरफ्तार हो चुका है। बुंदेलखंड के कुख्यात dacoit Dadua का राइट हैंड और Chhota Sardar के नाम से पहचानने वाला दस्यु Radhe Patel को एक बार फिर पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है। पुलिस ने इस बदमाश को अदालत में पेश किया, जहां से उसे 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। इस बदमाश की गिरफ्तारी 1990 में हुई एक दोहरे हत्याकांड के मामले में कोर्ट से वारंट जारी होने के बाद की गई है। इसके पहले ये बदमाश करीब 16 साल पहले गिरफ्तार हुआ था और अलग-अलग जिलों में सजा काटते हुए पिछले साल ही चित्रकूट की जेल से रिहा हुआ।
अब एक साल तक खुली हवा में सांस लेने के बाद इस खूंखार डकैत को एक बार फिर से पुलिस ने सलाखों के पीछे पहुंचा दिया है। उसकी गिरफ्तारी से राजनीतिक गलियारों में भी बेचैनी बढ़ गई है। बता दें कि लगभग तीन दशक तक उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश पुलिस के लिए डकैत Dadua का गिरोह सरदर्द बन गया था। इस गिरोह में नंबर दो की हैसियत रखने वाले डकैत Chhota Sardar यानी कि Radhe Patel का आतंक भी उन दिनों पूरे बीहड़ में लोगों के सिर चढ़कर बोलता था। हालांकि साल 2007 में जब UP एसटीएफ ने Dadua के खिलाफ अभियान चलाया तो राधे भागने में सफल हो गया था। वहीं Dadua पुलिस एनकाउंटर में मारा गया था। इस एनकाउंटर के कुछ दिन बाद तक राधे शांत रहा, लेकिन उसने फिर से UP और एमपी में सीमावर्ती बीहड़ में अपनी बादशाहत कायम करने की पूरी कोशिश की। ऐसे में UP एसटीएफ ने एक बार फिर से इसकी धरपकड़ का अभियान शुरू कर दिया। इसी दौरान मध्य प्रदेश पुलिस ने बेहद नाटकीय तरीके से करीब 16 साल पहले इसे अरेस्ट कर लिया था। तब से ये खूंखार बदमाश करीब 15 साल तक एमपी और UP के अलग-अलग जेलों में सजा काटता रहा। वहीं पिछले साल 9 जनवरी को इसे चित्रकूट जिला कारागार से रिहा किया गया। पुलिस के मुताबिक इस बार जेल से रिहा होने के बाद इस बदमाश ने किसी वारदात को तो अंजाम नहीं दिया, लेकिन साल 1990 में हुए डबल मर्डर के मामले में कोर्ट से वारंट जारी होने के बाद इसे दोबारा से अरेस्ट किया गया। शनिवार की रात इसे रैपुरा थाने की पुलिस ने अरेस्ट किया और रिमांड मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया, जहां से इसे जेल भेज दिया गया है। चित्रकूट एमपी अरुण कुमार सिंह के मुताबिक साल 2007 में दस्यु Dadua को एसटीएफ ने मार गिराया था, लेकिन उस समय 100 से अधिक मुकदमों में वांछित Radhe Patel भागने में सफल रहा था। अब उसे हत्या के एक मामले में फिर से अरेस्ट कर जेल भेज दिया गया है। आखिरी खबर में बात शातिर बदमाश की, जो रील्स बनाकर हथियार बेचा करता था, तस्करी किया करता था। UP के Auraiya में पुलिस को एक बड़ी सफलता तब मिली जब पुलिस अधीक्षक Charu अपनी टीम के साथ routine checking पर थी। तभी मुखबिर द्वारा एक सूचना मिली कि फफूंद नहर पुल के पास से एक गाड़ी आ रही है और वो गाड़ी चोरी की है। उसमें जो व्यक्ति आ रहा है वो हथियारों का सप्लायर है। जिसके बाद एक्शन में आई पुलिस ने उसे रोकने की पूरी कोशिश की तो आरोपी ने पुलिस पर एक पिस्तौल से फायरिंग कर दी। वहीं पुलिस ने घेराबंदी करते हुए आरोपी को फिर दबोच लिया। पकड़े गए आरोपी ने अपना नाम लवकुश बताया है। चेक करने के दौरान आरोपी के पास से एक चोरी की मोटरसाइकिल, एक साथ तीन देसी पिस्तौल और एक नाजायज खोखा कारतूस बरामद किया है। आरोपी लवकुश ने पूछताछ में बताया कि वो देसी पिस्टल को बाहर से कम दामों में खरीद कर लाता है और Auraiya जनपद में चुपचाप तरीके से नए उम्र के लड़कों को ऊंचे दामों पर बेचकर मुनाफा कमाता है।
गिरफ्तार किए जाने वाले दिन भी वो पिस्टल को बेचने जा रहा था। इस मामले में पुलिस अधीक्षक चारू निगम ने घटना का खुलासा करते हुए इसकी जानकारी दी है। अपराध नियंत्रण के क्रम में डेली चेकिंग होती है, उसी के निर्देशन में सदर Auraiya में चेकिंग कर रहे थे। इसी दौरान फहूद नहर पुल के पास आरोपी को पकड़ा गया, जिस दौरान पुलिस आरोपी को पकड़ने की कोशिश कर रही थी। आरोपी के पास रखी तीन पिस्तौल में से एक से उसने फायरिंग शुरू कर दी। आरोपी ने बताया कि पिस्तौल बेचकर ही उसका खर्चा चलता है। साथ ही नकली एयरगन से रील्स बनाकर लोगों को असला खरीदने के लिए वो प्रेरित करता था। वहीं लवकुश से पूछताछ में मालूम चला है कि उसने पहले भी कई लोगों को पिस्तौल बेची है। उसने बताया कि अलग अगल बगल के जनपद से जब डिमांड आती है तो वो अपने सोर्स से पिस्तौल लेकर जाता है और उसे बेचता है। आज हमने देखा कैसे चक्रव्यूह के चक्र में विपक्षी गठबंधन के नेता CM Yogi को जान से मारने की धमकी देने वाला एक कुख्यात डाकू और एक तस्कर फंसे और उनकी पूरी पोल पट्टी खुलकर सबके सामने आ गई। चक्रव्यूह में फिलहाल के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।